नमस्कार मैं डॉक्टर मानक जैन आज हम बीये पाड प्रथम के दुतिये प्रश्ण पत्र का अध्यन करेंगे कल हमने देखा था जैन धर्म के का उद्गम जैन धर्म का विस्तार और जैन धर्म के तीर्थंकर भगवान पार्शवनात और मावीर सौमी के विचार और सिद्धान आज हम देखेंगे जैन विचार परंपरा मावीर के निर्वान के कई शताबनियों के बाद जैन श्रमनों ने मावीर के उपदेशों का वर्तमान गरंथों के रूप में संकलन किया इन गरंथों में मावीर के उपदेश चित्स रूप में संकलित है उनसे ही जैन धर्म के मूल विचारों का प्रकाश होता है जगत के संबन में मावीर के विचार यथार्थवादी है श्रस्टी यदि काल में ऐसे ही चली आ रही है तो कभी किसी ने उत्पन किया हो ऐसी बात नहीं है जैन तत्वार्थ सूत्र में जैन दर्शन के आधार साथ तत्व उलेकित हैं जैन के विवेचन से जैन विचार परंपरा को आत्म साथ किया जाता है ये तत्व है जीव अजीव असत्र बंद निर्जरा और मोक्ष जैन विचार में आत्मा को जीव का है चेतना जीव का लक्षन है चेतना लख्षणों जीव जगत के पदार्तों को यहां पर द्रव्य का गया है द्रव्य के दो रूप है इसका चेतन स्वरूप जीव है और अचेतन तथा भौतिक स्वरू अजीव है संसार में प्रत्यक प्रकार के जीव है इस द्रश्टी से जयन धर्म अनिकांतवादी है सभी जीवन अपने विशुद्ध अवस्ता में एक जैसे हैं सरवग्य हैं और प्रकाश्मान है जीव जिस शरीर में रहता है वैसा रूप ग्रेंड कर लेता है परंतु प्रथक प्रथक शरीरों में बद होने पर भी उसका मूल गुण नस्ट नहीं होता है संसार में आते ही कर्म करने के कारण जीव अपने मूल सरूप को विस्मरत कर देता है यही अग्यान की अवस्ता है अग्यान के कारण यह कर्म करता है और उसके फल भोगने के लिए दूसरा जन्म लेकर दुप भोगता है तक कर्म और कर्म फलों का नाश करके जीव कैसे पुहें अपने वास्विक्स रूप का साक्षापकार करें यही जैन धर्म की सबसे बड़ी समस्या है बचों अजीव तत्व के माध्यम से जीव संसारी बनता है अजीव के पांच बेद है पुद्गल, धर्म, अधर्म, आकाश और काल पुद्गल अपने मूल रूप में परमानू है और अनेक परमानू मिलकर सकंद रूप में इस्पर्ष, रंग, रस, गंद, वर्ण, गुणों से सहयुक्त होकर इंद्रियों द्वारा ग्राहिय होता है धर्म, गतिका और अधर्म, इस्तिती का सिद्धान्त है आकाश अनन्त अवकाश है और काल सीमा से परे शाश्वत तत्व है लेकिन भ्रह्मवश इसको अनेक खंडों के द्वारा समवतसर और युग जैसी इकाईयों में सीमित कर देखने का प्रयत्न किया जाता है विश्व में होने वाले परिवर्तन इनी काल खंडों के संधर्व में देखे जा सकते हैं जैन धर्म का एक बहुत ही महत्पुन सिद्धान्त है कर्मवाद जैन धर्म में अज्यान का मूल कर्म को माना है जीव किसी ना किसी शरीर में होने के कारण कर्मेंद्रियों और ग्यानेंद्रियों से युक्त होकर क्रिया करता है वही कर्म है कर्म के प्रभा से जीव का मूल स्वरूप ढख जाता है इसलिए वह अपने मूल स्वरूप को भूल जाता है कर्म के जीव आच्छादित होने की अवस्ता को बंद का जाता है प्रतेक जीव अपने कर्म के लिए उत्तरदाई है कर्म फलों को भोगना उसके नियती है जैन धर्म का प्रमुक लक्षे जीव को कर्म इसके बंधन से मुक्त करना है इसके दो उपाई है एक जीव की और कर्म के प्रभा को रोकना होता है, ये महावरतुं द्वारा किया जाता है, इस क्रिया को सामर कहते हैं, दो इसी के साथ पूर्व जन्म के संचित कर्म फलों का नाश भी करना होता है, ये तप के द्वारा संभव है, जैन धर में इस क्रिया को नेरजरा का है, अंत में सामर और नेरजरा की प्राप्ति से जीव कर्म के बंधन से मुक्त होकर अपने मुल सरुप को प्राप्त करता है यही मुक्ष अर्थात केवल्य किस्तेती है इसी लक्ष की प्राप्ति के लिए माहवीर ने त्रीरतन का उपदेश दिया है जैन विचारों को बौत धर्म के चार आर्य सत्यों के सब्दावली के द्वारा भी व्यक्त किया जाता है पहला है दुख बंधन है दूसरा है दुख समुदाय आ साथ्व है तीसरा है दुख निरोध केवल्य है और चोथा है दुख निरोध का मार्ग नेरजरा है जैन धर्म का एक बहुती मैत्पूर्ट सिद्दान्त है स्यादवाद बच्चों स्यादवाद में हमेशा एक प्रशन जरूर आता है अता है इसको समझना अवशक है स्यादवात का सिद्दान जयन धर्म की निजी विशेष्टा है इस सिद्दान में ज्ञान के स्वरूप पर विचार किया जाता है ज्ञान निर्पेक्ष नहीं है उसके आनंद पक्षे है द्रव्य का मूल निश्चित होने पर भी उसके स्वरूप परिवर्तित होते रहते हैं द्रव्य के गुणों को परियाय का है अनिकांत का आश्रे लेने पर वस्तु के दो विरोधी धर्मों को स्विकार आविशक हो जाता है जैसे नित्य और अनित्य इसलिए वस्तु के धर्म निरूपन के लिए जैन आचारे ने एक पद्धती का विकास किया और वह है स्यादवा द्रव्य संबंदिक ज्यान के इस स्वभाव को जयन विचार में सब्थ भंगियन के द्वारा प्रकट किया गया है। स्यात शब्द का प्रयोग किसी ने के आधार पर और वस्तू की पहचान के लिए किया जाता है। यदि नय भंग में निर्देश्ट हो, तो सयाथ शब्द का प्रयोग नहीं होता है, नय का निर्देश हो, तो भंग के साथ प्रकार होते हैं, जैसे सयाथ शायद है शायद नहीं शायद है भी नहीं भी शायद आव्यक्त है शायद आव्यक्त और व्यक्त दोनों हैं शायद है और नहीं भी आव्यक्त है जन धर्म का विभाजन मावीर के पश्चात उनके शिश्यों में इंद्रभूमी गौतम सू तर्मा वे जम्बू स्वामी ने केवल्य प्राप्त करके धर्म का प्रसार किया इसके बाद के पांच शिश्यों को जिन में अंतिम भद्र भाहू थे श्रुतु केवली कहा है केवल उन्हें जेन आगमों का पूर्ण ग्यान था लेकिन वे केवल प्राप्त नहीं कर पाए महवीर के समय तक लेपी का आविश्कार नहीं हुआ था इसलिए उनके उपदेश रूती परमपरा में विद्यमान रहे महवीर ने प्राकृत या अर्ध मगदी भाशा में उपदेश दिये उनके वचनों को स्वरूप शुद बना रहे इसलिए उनके निर्मान के पश्चा समय समय पर श्रावमनों ने कही समागम किये जिसमें महवीर के उपदेशों को प्रामानिक रूत से स्मरण किया जैन धर्म के एक कौन-कौन से साहित्य है इस पर भी हमें विचार करना है जैन आगम साहित्य को जिनमें 48 गरंट मिलते हैं छे भागों में विवक्त किया जाता है ये सबी समय समय पर हुई संगतियों में शुद्ध होकर संकलित कियえ गए थे इन साहिते में अंग उपांग प्रकेन छेट सूथ मूल सूथ्र अत्वा अण्य विवित ग्रंथ शामिल है जैन ग्रंथों पर समयंतर में विविन टीकाएं भी लिए गई है जिने निड्यूती कहा जाता है, जैन लेख कुने कन्र, तमिल, तेल्गु भाषा में सहित्य की रचना की, माहवीर के पश्चा जैन विद्मानों ने संस्कृत में भी रचनाएं की, प्रमुग जैन सहित्य हैं, अंग सहित्य, उपांग सहित्य, प्रकें शाहित्य, छेद सू इस प्रकार जैन धर्म एक विशेश धर्म के रूप में समाज में प्रचलित है अब हम ये देखेंगे कि जैन धर्म के दो संप्रदाई हैं दिगंबर संप्रदाई और श्वेतांबर संप्रदाई जैन धर्म की भारतिय संस्कृति को क्या देन है ये देखना भी हमारे लिए बारती इतिहास में जैन धर्म एग्य धर्म विरोधी धर्म के रूप में उधित हुआ जिसके प्रवर्तक शत्री वण के लोग थे यग्य धर्म उच्ऺ वण के लिए निम्न वण के लोगों के लिए यग्य नहीं होता था इसलिए जैन संग में ब्राह्मन वे चांडाल को एक ही स्थर पर स्विकार किया है। इस रश्टी से जैन धर्म का यग्य धर्म से विरोध मूलत कर्म काहण को ले कर था। जैसे जैन आगमों में वेदू को लौकिक शास्त्र कहकर उन्हें मिथ्या नहीं माना है। जैन धर्म को आर्य धर्म भी का गया है। जैन भिक्षू की एक संग्या ब्राह्मन भी है। जैन धर्म ने भारतिय संस्कृति की श्रमन परंपरा को आगे बढ़ाया। श्रमनों के अनिक संप्रदायों में पार्शव और मावीर के संप्रदाय शामिल किये गए। जैन धर्म भारतिय संकृति की योग और तब की परंपरा के विकास में महत्पून योगदान दिया. बचों, योग और तब का आदश सैंधवे संसकृती के अनंतर भारतिय विचार परंपरा में निरंतर विद्यमान राह है. जैन धर्म ने भी इन आदर्शों को अपना कर और उन्हें न देरंतर्य प्रदान किया है, दूसरी बात यह है कि काया कलेश और तब की कठोड़ता के कारण वश यह अधिक लोप्रिय नहीं हुआ, जैन धर्म के उदेश से पूर व्यदिक यूग में देव तत्व और सर्वोच प्रतिस्टा थी, देवता के समुक्ष मनुश्य की सत्ता न गण्य थी, यह अपनी बहुतिक इच्छाओं की पूर्ति के लिए देव प्रपा पर निर्भर था, परन्तु पहले उपनिशत धर्म में और फिर बौद और जैन धर्म में देवता की अपेक्षा मनुश्य को अधिक महतु दिया है, आतार जैन धर्म की महतुन देन है, मनु और संपूर्ण सुरुष्टी में मनुश्य ही इसे प्राप्त करने में समर्थ है, वीतरागी है जिन देवता से भी उंचा है, इती नमस्कार